इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। Ubqari YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि चैनल पर आने वाली हर वीडियो आपको फ़ौरन मिल सके।
आज हमारी ज़िंदगी टूटी हुई है, हमारी ज़िंदगी बिखरी हुई है। आठ घंटे की जॉब, चाहे वो कुर्सी पे बैठने की है, एयर कंडीशन के नीचे रिवॉल्विंग चेयर की है, और आठ घंटे की जॉब किसी मिल और फैक्ट्री के सामने है या किसी भट्टी के सामने है, आग के सामने, या किसी मशीन के सामने है। वो आग आठ घंटे की उस जॉब ने हमारे जिस्म को तोड़ के रख दिया है। लेकिन मेरा गुमान है, मेरा ख्याल है, जिस्म की मजदूरियां करने वाले कम थकते हैं, ज़हन की मजदूरियां करने वाले ज़्यादा थकते हैं। जिस्म की मजदूरियां करने वाले, जिसे मैं जॉब कह दूं, जिसे मैं मेहनत कह दूं, जिसे मैं सेक्रीफाइस कह दूं, स्ट्रगल कह दूं, जिसे मैं खुदाई कुदाल कह दूं, जिसे मैं बेलचा कस्सी कह दूं, जिस्म की मजदूरियां करने वाले वो बहुत कम थकते हैं। अगर वो थकते हैं तो उनकी पुरसकून नींद, जब आंख खुलती है और एक बड़ी सी जमाई लेते हैं, वो सारी जमाइयों के अंदर सारा कार्बन निकल के उनके जिस्म में सारी ऑक्सीजन भर आती है और जिस्म पुरसकून हो जाता है। लेकिन दिमाग की और कुर्सियों की और बड़े बड़े महलात और बड़े बड़े फाइव स्टार कमरे और बड़े बड़े सेवन स्टार बिल्डिंग्स लग्जरी, उनकी मजदूरियां करने वाले, उन पे जॉब करने वाले या उन पे मेहनत करने वाले या उन पे बैठने वाले, वो थके हुए कुछ ज़्यादा होते हैं। चलो थकने के बाद सुकून की नींद आ जाए तो फिर भी तो बात है। उनमें से अक्सर, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, उनमें से अक्सर ऐसे हैं जो सुकून की नींद से महरूम हैं, जो चैन की नींद खो चुके हैं, जो खैर के दरवाजे बंद करवा चुके हैं। सबकी बात नहीं कर रहा। असल इंसान का पहले दिमाग थकता है, फिर जिस्म थकता है। पहले इंसान का दिमाग होता है। फालिज, ब्रेन हेमरेज, हार्ट, इंजाइना, दिल के दौरे, ये ज़्यादा कुर्सी बैठने वालों को होते हैं। मजदूरी करने वालों को बहुत कम कोई अगर हो जाए तो हो जाए। आप अपनी थकान का इजाला चाहते हैं गोलियों की शक्ल में, तो उन गोलियों के साइड इफेक्ट पहले देख लीजिए। वो गुर्दों को फेल कर रही हैं या दिल के मरीज बढ़ा रही हैं? क्या डायलिसिस के केस पहले इतने थे? क्या गुर्दों के अस्पताल पूरे के पूरे थे? आए फिर मैं आपको एक तोहफा देता हूं। वो मदीने वाले की सौगातें, वो मदीने वाले के मोती, हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का एक अमल मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, अमल आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। ऊँट के लिए खजूर की गुठलियों को ऊँट के लिए, खजूर की गुठलियों को कूटना, उनके लिए घर के लिए पानी भर के ले आना, चक्की का पीसना, जौ या गंदम का घर के लिए आटा बनाना, घर की सफाई, कोई खादमा नहीं। आका की बारगाह में हाजिर हुए कि कपड़े अक्सर मैले रहते हैं घर की सफाई और खिदमत के लिए, और जिस्म फिर रात को सोते हुए दुखता है। आका ने फरमाया, और क्या फरमाया उसका मफहूम अर्ज़ कर रहा हूँ। ए फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा, अगर तू हर नमाज के बाद 33 बार सुबहान अल्लाह और 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाह अकबर पढ़ ले तो ये ऐसा हैरत अंगेज़ अमल है कि इसको पढ़ के ऐसे फूंक मार के पूरे बदन पे ऐसे मल ले, आगे पीछे ऐसे मल ले।
इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। Ubqari YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि चैनल पर आने वाली हर वीडियो आपको फ़ौरन मिल सके।